दोस्तों ये खड़ी है आप लोगों के सामने Tata Altroz 1.2 petrol manual. ये गाड़ी अभी तक चल चुकी है 32,000 किलोमीटर, बत्तीस हज़ार किलोमीटर इसने कवर करा। मुझे लगता है कि बत्तीस हज़ार किलोमीटर एक बड़ा नंबर है इस गाड़ी के लिए, क्योंकि जब कोई बंदा एक गाड़ी को इतना चलाता है तो उसको पता चल जाता है एक एक पॉजिटिव एक एक नेगेटिव गाड़ी का। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं बचती कि वो उससे छूट जाए। हेडलाइट कैसी है, सस्पेंशन कैसा है, पावर पिकअप, सेफ्टी, इंटीरियर की फिट एंड फिनिश। तो हमारे साथ हैं यहाँ पे गाड़ी के ओनर निखिल जी, जिन्होंने इस गाड़ी को 2021 में खरीदा था। एक्सी रिदम वेरिएंट है और उसके बाद इन्होंने अलॉय व्हील्स, टायर्स वगैरह सब कुछ अपग्रेड करा रखा है गाड़ी के अंदर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो ये यहाँ पे आज एक एक बात आपको डिटेल्ड में बताएंगे कि उन्होंने इस गाड़ी को क्यों खरीदा, खरीदने के बाद अब वो खुश हैं या दुखी हैं, इस गाड़ी के साथ उनका क्या एक्सपीरियंस है, आफ्टर सेल सर्विस का क्या एक्सपीरियंस है, हर एक बात यहाँ पे डिटेल्ड में जानने की कोशिश करेंगे। तो निखिल जी आपका स्वागत है।
हेलो व्यूअर्स, होप सो सब अच्छे ही होंगे। Welcome to the channel.
भैया ये बताओ, 2021 में आपने ये गाड़ी खरीदी, हॉट प्रोडक्ट उस टाइम पे बड़ा नाम चल रहा था, Altroz, 5 स्टार सेफ्टी रेटिंग, ठीक है। तो आपने ये गाड़ी क्यों खरीदी, कौन कौन सी गाड़ियां तब देखी वो रिजेक्ट कर दी, अब मतलब क्या रहा उस टाइम पे, कैसी थी वो जर्नी?
अगर मैं आपको सीधे सीधे बताऊं तो अगर design से मैं स्टार्ट करूं तो मेरे को इसके आगे design अभी भी जितनी भी हमारी प्रीमियम हैचबैक्स आती हैं किसी का लगता नहीं है, बीट भी आई ट्वेंटी हुई या बलेनो हुई।
हम्म।
तो उस टाइम पे यही था कि गाड़ी चाहिए थी, थोड़ी सी स्पेशियस गाड़ी चाहिए थी, hatchback चाहिए थी फैमिली के नीड के अकॉर्डिंग। तो हम इसकी तरफ गए, हमने design देखा, design इसका इतना अच्छा लगा मुझको भी, वाइफ को भी, कि हमको इतना पसंद आया, हमने इसको बुक भी करा लिया।
हम्म।
हम आई ट्वेंटी देखने गए, आई ट्वेंटी का design फिलोसफी हमको समझ नहीं आई, थोड़ा उस टाइम के हिसाब से शायद वो ओवर रेटेड हमको लगा, जो हमको लगा कि यार ये क्या है एकदम से, जो पुराने वाले आई ट्वेंटी थी वो हमको मच बेटर लग रही थी नए वाले के अकॉर्डिंग।
हम्म। हम्म।
उसके बाद हमने बलेनो देखी, बलेनो के तो आपको आप सब जानते हैं कि build quality का थोड़ा इशू है, तो बलेनो हमने इसलिए रिजेक्ट कर दी, वरना बलेनो से भी हमको इतना ज़्यादा कोई इशू था नहीं।
ठीक है।
तो ये मेन रीज़न था हमको इसको लेने का। हमने ड्राइव एक्सपीरियंस उस टाइम पे अगर आप आ, बोले हमको पाँच सात किलोमीटर के अंदर इतना आइडिया नहीं लग पाया कि भाई इसके क्या फॉल्स पॉजिटिव्स हो सकते हैं, हमने इसलिए फिर इसी को चूज़ कर लिया क्योंकि build quality भी अच्छी बता रहे थे लोग और उस टाइम तक इसकी सेफ्टी रेटिंग्स भी आ चुकी थी।
ठीक है। तो एक्सी रिदम आपने लिया तब ऑन रोड कितने प्राइस में आई थी?
जब 2021 फरवरी की ये है हमारी, और उस टाइम पे ये हमको पूरी कॉस्ट करी थी six lakh fifty thousand.
Okay, साढ़े छः लाख रुपए में।
Right जी।
तो लगभग 3 साल ही हो जाएंगे एक महीने बाद।
फैब में, राइट, हाँ, राइट राइट,
हाँ, अभी जनवरी चल रहा है। ठीक है, तो ती- लगभग आपकी रनिंग वही है साल की 10-11 हज़ार किलोमीटर।
हाँ, कभी बढ़ भी जाती है, कभी थोड़ी सी कम भी हो जाती है, पर इतना ही है ऑन एन एवरेज।
ठीक है, तो गाड़ी आपने ले ली, अब लेने के बाद अब आप इसको चला रहे हो, ठीक है, 1.2 है, 3 सिलेंडर है, नेचुरली एस्पिरेटेड।
हम्म राइट जी जी
अब थोड़ा ये बताओ, इतना आपने चला भी लिया तो आपको माइलेज का भी पता लग गया होगा, इंजन का भी पता लग गया होगा, मेंटेनेंस क्या है, उसके बारे में थोड़ा बात करो यहाँ पे।
राइट राइट। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंजन से ही। देखिए, सबसे बड़ा ड्रॉबैक इस गाड़ी का अगर मैं बात करूं तो वो सिर्फ इसका इंजन है।
हम्म। हम्म।
अगर I don't know like Tata ने उसके बाद और भी इंजन्स निकाले, बट स्टिल वो उस रीजन तक पहुंच ही नहीं पा रहे कि वो कुछ कुछ तो कमी रह जाती है हर बार। अगर सिर्फ इस गाड़ी की बात करें, इस गाड़ी का इंजन 1.2 लीटर होने के बाद भी कंपटीशन से इतना पीछे है कि आपको फील करा देगा कि एक टाइम पे आपको ये सोचने पे मजबूर कर देगा कि ये गाड़ी मैंने क्यों ली, इतनी दिक्कत की दुकान मैंने क्यों ली।
हम्म। हम्म।
चलाने में आपको मज़ा नहीं आएगा। खाली सेफ्टी की वजह से अगर आप ले रहे हैं तो एक टाइम के बाद आप ये भी सोचना शुरू कर सकते हैं कि यार मेरा डिसीज़न ठीक था या नहीं था। जिस गाड़ी के साथ मुझे दो ढाई साल निकालने पड़ रहे हैं या और मैं पाँच साल निकालूंगा, मुझे उसे चलाते हुए खुशी भी होगी या नहीं, ये सब चीज़ें मैटर करती है।
हम्म।
तो इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक इसका इंजन है। इंजन में मैं अगर आपको बताऊं तो हज़ार सीसी के इंजन से भी कंपैरिजन इसका करना ठीक नहीं है। ये इतना ज़्यादा वाइब्रेशन है इस गाड़ी में जो होना ही नहीं चाहिए। अगर आप किसी चीज़ को प्रीमियम hatchback बोल रहे हैं तो प्रीमियमनेस एटलीस्ट इंजन तो थोड़ा स्ट्रांग होता होता या एटलीस्ट वाइब्रेशंस तो ना होती।
हम्म। हम्म।
मैंने आई ट्वेंटी ड्राइव करी है बहुत, मेरे पास सात आठ दिन तक आई ट्वेंटी रही। नो डाउट के पावर फिगर उसका भी सेम है। भागने में अगर ये 140 आराम से जाती है तो वो भी 140 आराम से जाएगी, लेकिन इसको 140 जाने के लिए जितनी जद्दोजहद लगती है वो आई ट्वेंटी को नहीं लगती।
हम्म।
अंदर से बैठ के आपको प्रीमियमनेस फील होगी। कैबिन अंदर से इसका भी ठीक ठाक है, लेकिन जैसे ही आप स्टीयरिंग पकड़ेंगे, इंजन स्टार्ट करेंगे, आप वाइब्रेशन इतनी, गाड़ी स्टार्ट करते करते पूरी सीट कांपती है। तो लाइक क्या क्या वर्क किया टाटा ने, I don't know. But इस गाड़ी को प्रीमियम कहना सिर्फ इंटीरियर्स की वजह से मेरे हिसाब से थोड़ा गलत हो जाता है। इस गाड़ी को गलत कैटेगरी में रखा गया।
हम्म।
आप इसको कंपैरिजन कर सकते हैं, आप इसको टियागो के लेवल का ही मानिए, ये टियागो से अपर लेवल नहीं है। अगर कोई बस साइज़ बड़ा है, अंदर से आपको स्पेशियस लगेगी, that's it.
बस साइज बड़ा हो गया,
अब जो B S six phase two engine आया है उसमें इन्होंने थोड़ा बहुत रिफाइनमेंट किया है, बट वो भी उस लेवल पे नहीं पहुंच पा रहा। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी रह जा रही है हर बार, जिसको टाटा ओवरकम कर रही है कि आपको फीचर्स दे के ओवरकम कर रही है, या आपको ये बोला जाएगा कि सीएनजी दे के ओवरकम कर रही है।
सीएनजी देके।
सेम प्राइस रेंज में जहाँ पे दूसरी गाड़ियाँ आपको पेट्रोल में मिलेंगी, यहाँ पे आपको सीएनजी ऑप्शन मिल जाएगा, आपको डीजल इंजन ऑप्शन मिल जाएगा, आपको डीसीए मिल जाएगा, सब कुछ होने के बाद भी, लेकिन इंजन वही है।
हम्म।
इंजन में परफॉर्मेंस का बहुत ज़्यादा लैग है, परफॉर्मेंस है ही नहीं इस इंजन में।
जब इतना ज़्यादा परफॉर्मेंस का लैग है, इतना मतलब ये स्लो इंजन है, लेजी सा इंजन है, तो एसी की क्वालिटी कैसी है?
राइट। एसी की क्वालिटी तो इसकी अच्छी है, नो डाउट।
हम्म।
एसी इसका मार्केट के अकॉर्डिंग भी बेस्ट है। जो दूसरी गाड़ियां भी मैंने देखी उनका एसी भी ख़राब किसी का नहीं था, सबका अच्छा था। बलेनो हो चाहे आई ट्वेंटी हो, एसी सबका अच्छा है।
मतलब इंजन जो है वो एसी का लोड तो लेता है।
एसी का लोड लेता है, लेकिन एक ड्रास्टिक पावर ड्रॉप मिलेगा आपको जो आप ऐसा एक्सपेक्ट नहीं करोगे कि बीइंग 2024 आ गया अब अब 2024 में अगर आप एसी ऑन करो और गाड़ी की 30 परसेंट पावर कम हो जाए,
हम्म। हाँ पुराना बिल्कुल, ये 10-15 साल पहले होता था।
वो नहीं होना चाहिए, राइट। ये उसी फिलोसफी पे जी रहे हैं। जब इंडिगो आती थी, इंडिका आती थी कि भाई आपने एसी ऑन करा और आपका गाड़ी बैठ गई, वो होता है इस गाड़ी के साथ।
गाड़ी बैठ गई।
अगर आपने एसी ऑन करके आप पिकअप सोचेंगे तो एक तो गाड़ी का पिकअप पहले ही बहुत कम है, आपने एसी ऑन कर दिया बिल्कुल ख़त्म, ज़ीरो।
हम्म। ये एक बिल्कुल वो वाली बात हो गई कि हमने एक लोहे का टैंक घर पे वेल्ड करवा के बनवा लिया, अब उसके अंदर बैठ जाओ, हम सेफ हैं।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। अब उसके अंदर बैठे रहो, आप लोग सेफ हो। <laughs> अगर किसी बंदे का सिर्फ main purpose point A to point B जाना है, एक सेफ फैमिली कार चाहिए उसको, अंदर से थोड़ी स्पेशियस हो, म्यूज़िक सिस्टम अच्छा हो, और जब बच्चे बैठे या बीवी बैठे तो थोड़ा सा फील गुड फैक्टर ही आ जाए कि एम्बियंट लाइट मिल जाए टॉप मॉडल में, या आजकल सनरूफ भी आने लगी है, तो बस उस हिसाब से ये गाड़ी ठीक है।
हम्म हम्म।
वरना जो एटलीस्ट चालीस साल से नीचे बंदे हैं या तीस साल से नीचे बंदे हैं जिनको गाड़ी चलाने का थोड़ा शौक है, वो उनके लिए नहीं है ये।
हम्म। वैसे जिनको गाड़ी चलाने का शौक है, एज तो खैर मैटर भी नहीं करती, क्योंकि फिफ्टी प्लस वाले लोग भी आजकल चलाते हैं, स्कोडा स्लाविया चलाते हैं, वी डब्ल्यू वर्टस, पोलो, ये गाड़ियाँ जब भी आती थी, पोलो तो खैर अभी आती नहीं है, लेकिन लोग ढूंढते हैं, बड़ी बड़ी एज के लोग भी ढूंढते हैं।
राइट राइट एग्जैक्टली हाँ हम्म हाँ राइट राइट राइट।
अब ये बताओ, अगर आज दोबारा आपको साढ़े छः सात लाख रुपए दिए जाएं तो अल्ट्रोज लोगे?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं।
बिल्कुल नहीं लोगे। और किसी और को लेने के लिए कहोगे?
मैं पिछले <laughs> दो ढाई साल से किसी को बोलता ही नहीं कि वो टाटा की तरफ जाए।
अच्छा।
अगर उसका मेन कंसर्न सेफ्टी है तो जाए, वरना वो एटलीस्ट थोड़ा सा बजट बढ़ा के ऐसी गाड़ियों पे चला जाए जो एटलीस्ट थोड़ी ड्राइव में भी अच्छी हो और सेफ्टी में भी अच्छी हो, जस्ट लाइक आपकी ब्रेजा हुई या आपकी हुंडई वेन्यू हो गई, उसका शायद क्रैश टेस्ट की रेटिंग तो नहीं आई है बट स्टिल फील होता है कि गाड़ी अच्छी है, तो वो थोड़ा सा बजट बढ़ा के उस रेंज तक पहुंच जाए।
हम्म। ठीक है। अब ये बताओ, जैसे ये तो हो गया ओवरऑल इसका परफॉर्मेंस का, जब आप इसकी आफ्टर सेल सर्विस पे जाते हो, मेंटेनेंस कराने जाते हो, तब क्या कुछ खर्चा आता है और तब क्या है जाने का एक्सपीरियंस वहाँ पे?
हम्म। खर्चा टोटली डिपेंड्स ऑन यू, वो आपको जो लिख के देंगे वो तो वो हाँ राइट राइट, मैं वही बता रहा हूँ आपको।
नहीं, उसकी बात नहीं कर रहा मैं, एक नॉर्मल जेन्युइन खर्चे की बात कर रहा हूँ।
वो आपको एस्टिमेट में ऐसी ऐसी चीज़ें लिख के दे देंगे, अगर आपने वो रिमूव नहीं कराई तो आपके सात से आठ हज़ार रुपये पर सर्विस कहीं नहीं गया, मैं चाहे वो माइनर सर्विस हो चाहे मेजर सर्विस हो।
हम्म। हम्म।
वो आपको ऐसी ऐसी चीज़ें पिच इन करेंगे कि सर आप ये करा लीजिए वरना ये हो जाएगा, आप इंजन के नीचे रबड़ कोटिंग करा, करा लीजिए वरना ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। अब रबड़ कोटिंग की ज़रूरत महाराष्ट्र रीजन साइड में पड़ती है जहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे उस चीज़ों की इतनी ज़रूरत नहीं है, बट स्टिल वो उस, उन चीज़ों को ऐसे पिच करते हैं कि अगर आपने नहीं कराई तो पता नहीं आपकी गाड़ी का क्या ही हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ, ज़बरदस्ती के सौदे।
राइट, लुब्रिकेशन के नाम पे आपको लूटा जाएगा कि आपके डोर्स में लुब्रिकेशन होना है। एक साल पुरानी गाड़ी को किस तरीके का लुब्रिकेशन आप देना चाहेंगे?
हम्म। तो सात आठ हज़ार रुपये तो वो आराम से जाते ही, अगर कस्टमर थोड़ा सा भी जागरूक ना हो।
अगर जो न्यू कस्टमर्स हैं, like first time car buyers हैं जिन्होंने पहले कार नहीं रखी है, अगर वो जाएंगे तो आराम से उनको इतना एस्टिमेट दिया जाएगा और उनसे शायद पैसा भी ले लिया जाए।
हम्म।
और अगर आप ये बात करें कि आफ्टर सेल सर्विस कैसी है, वो टाटा पुराने वाले ही चल रहा है। एम्प्लॉयज़ हो सकता है सौ में से दस एम्प्लॉयज़ अब ठीक हैं, लेकिन नाइन्टी एम्प्लॉयज़ मैं बोलूँगा उसी पुराने ज़माने वाले हैं जो अपना <laughs> उसी तरीके से आपसे बात करेंगे, उसी तरीके से चीज़ों को रिजॉल्व करेंगे। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है, आपने ये बता दिया कि मेरी गाड़ी में ये इशू आ रहा है, यहाँ से रैटलिंग नॉइज़ आ रही है, कोई नहीं चेक करने वाला अगर आप वहाँ पे खड़े नहीं हुए तो। मैं दो या तीन सर्विस सेंटर्स अलग अलग विजिट कर चुका हूँ।
हम्म। और आप ये दिल्ली एनसीआर की बात कर रहे हैं?
ये मैं दिल्ली एनसीआर की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे ये प्रोमिनेंट सर्विस एक्सपीरियंस आपको मिलना चाहिए, लेकिन आपको वो भी नहीं मिलेगा।
हम्म। मतलब जहाँ पे जिस एरिया को हम पिछड़ा हुआ भी नहीं कह सकते, जो इंडिया का मतलब फेमस एरिया है।
राइट राइट। मेरे ख्याल से शायद पिछड़े हुए एरिया में हो सकता है अच्छी सर्विस मिल जाए। यहाँ पे इनके पास गाड़ियों का वॉल्यूम इतना है कि उनके पास टाइम ही नहीं है कि वो आपकी बातों को सुनेंगे भी।
हम्म। हम्म।
वो एक पेपर पे आपको ये लिख लेंगे कि हाँ रेडलिंग नॉइज़ आ रही है, अगर आप वहाँ नहीं खड़े हुए, आपने बंदे को नहीं बताया कि भाई इस इस पैनल से नॉइज़ आ रही है, तो वो चेक भी नहीं करेगा।
हाँ मैकेनिक के सर पे खड़ा होके तब कराओ, ऐसे तो हम खुद ही सर्विस करना सीख जाएंगे थोड़े दिनों बाद।
एग्जैक्टली, खुद काम कराना पड़ेगा। राइट राइट एग्जैक्टली।
दो चार सर्विस और हुई और उसके बाद अपनी सर्विस खुद ही करनी शुरू गाड़ी की।
<laughs> हाँ, अगर आपने नॉर्मली गाड़ी वहाँ ले जाके खड़ी कर दी, वो अपना आपके ब्रेक क्लीन करेंगे, इंजन ऑयल चेंज करेंगे, आपका तीन चार बोल्ट स्क्रू टाइट करेंगे, दैट्स इट, आपको गाड़ी दे दी जाएगी कि आपकी सर्विस हो गई।
तो ये बात तो हो गई एक जिसके पैसे खर्च हुए हैं ना, आपके पैसे खर्च हुए हैं साढ़े छः लाख रुपए, आपका टाइम जा रहा है, आपको गाड़ी ज़बरदस्ती रखनी पड़ रही है एक तरीके से।
राइट। हम्म। राइट।
ये तो हो गई एक ओनर की अंदर की फीलिंग।
हम्म।
अब लोग पता क्या कहते हैं, भाई टाटा है देश का लोहा है, आप टाटा को ऐसे क्यों बोल रहे हो?
हम्म। हम्म।
तो इस बारे में क्या कहना चाहोगे?
देखो,
क्योंकि ये चीज़ भी ना आजकल क्या हो गया ना, टाटा की जो ब्रांड की गाड़ियां हैं, मैं ये नहीं कह रहा सारी गाड़ियां अच्छी, इनकी बड़ी गाड़ियां डीजल में बहुत शानदार हैं।
हम्म।
मतलब जैसे कि आप इनके नेक्सोन के बाद आ जाओ, हैरियर पर सफारी पर आ जाओ, वो गाड़ियां अच्छी हैं, कंपटीशन दे रही है मार्केट में, बड़ी गाड़ियां इनकी कामयाब है बहुत।
हम्म। हाँ हाँ।
मैं ये कह रहा हूँ कि अब ना लोग ना थोड़ा सा ज़्यादा वैसे कनेक्ट करते हैं भावनाओं के थ्रू, टाटा की गाड़ी ज़्यादा लेना पसंद करते हैं। तो वहाँ क्या क्या हो गया आप?
मैं भी उन्हीं लोगों में से था।
था।
एग्जैक्टली, मैं भी उन्हीं लोगों में से था। वोकल फॉर लोकल हम भी थे, हम भी आ, बोलना नहीं चाहिए वीडियो में, पर हम भी कट्टर बीजेपी समर्थन वाले लोग हैं।
हम्म।
अब हुआ ऐसा कि वो चीज़ें लेने के बाद अब मेरे को ये लगता है ठीक है, एक पॉइंट तक आके आप वो चीज़ें कर सकते हो, बट आगे क्या? आपको ना तो सर्विस मिल रही है, ना आपको गाड़ी में वो चीज़ें मिल रही हैं जो आपको फील गुड फैक्टर कराएं।
आसपास भी नहीं है। मतलब एक तो होता है कि बीस परसेंट कॉम्प्रोमाइज़ कर ले, हो गया आसपास भी नहीं है।
एग्जैक्टली, आसपास भी नहीं है। अब मैं बोलूँगा अगर टाटा का लो, अगर देश का लोहा टाटा है तो महिंद्रा भी तो है। महिंद्रा कैसे अच्छे इंजन प्रोवाइड कर रहा है,
हाँ, महिंद्रा की जितनी भी गाड़ियां आती हैं सारी एसयूवीज ही हैं।
सारी एसयूवीज हैं।
बुलेरो, बुलेरो नहीं से स्टार्टिंग है, एक्सयूवी तीन सौ भी उनकी एसयूवीज में काउंट होती है।
एग्जैक्टली, राइट राइट।
वो भी चाहते तो hatchback निकाल देते
बट उनकी एक्सपर्टीज़ नहीं थी, इसलिए उन्होंने वहाँ से फॉल बैक किया कि हम नहीं निकालेंगे।
कि हम स्कॉर्पियो क्लासिक ही बेचेंगे और ऐसी बेचेंगे कि छः महीने की वेटिंग पे मिलेगी, जबकि वो zero star safety rating car है, लेकिन लोग खरीदते हैं।
हाँ, राइट राइट राइट।
कुछ तो बात होगी, इंजन में दम है उनके।
हम्म। इंजन में दम है और इंजन ऑप्शंस में, इंजन ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, गाड़ी की ड्राइवेबिलिटी बहुत अच्छी है।
तो ये सब चीज़ें भी मैटर करती है, मेंटेनेंस भी कम है, ये भी, ये सारी चीज़ें भी मैटर करनी चाहिए।
मेंटेनेंस भी कम है उनका।
देश का लोहा नो डाउट हर किसी को देश के सपोर्ट में काम करना चाहिए, बट देश के सपोर्ट में ऐसा ना हो कि एक कंपनी बोलती रहे देश का सपोर्ट, देश का सपोर्ट, और आपका एक फुलिशनेस वाला आपका फेस रह जाए कि भाई ये क्या हुआ, ये तो ऐसा होना ही नहीं चाहिए था।
खुद की पॉकेट।
इन हमारी कम, हमारे देश की कंपनी इसको और काम करना चाहिए। हम तो ये चाहते हैं कि और काम करे, इससे अच्छे इंजन्स डेवलप करे।
हम्म।
अब इन्होंने इसका इतने सारे इंजन ऑप्शंस हैं इसके, लेकिन इसकी सेल्स फिगर आज भी वही है जो आज से दो साल पहले थी।
हम्म।
सेल्स नहीं उठ पा रही, रीज़न उसका यही है,
नहीं उठ पा रही। और मारुति के एक ही इंजन है, वही बलेनो में, ग्लेंजा में, स्विफ्ट में, डिजायर में लगा हुआ है।
वही हर गाड़ी में लगा हुआ है, हर जगह,
इनके सारे इंजन मिला दो, उनका एक मिला दो।
राइट। अब बात कर लेते थोड़ी एवरेज की, वो एक अलग से इसका, मैं उसको नेगेटिव नहीं बोलूँगा, वो तो पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। मेरे लिए एवरेज इतना मैटर नहीं करता था। मेरे को स्टार्टिंग से पता था कि थ्री सिलेंडर इंजन है, इतना ज़्यादा एवरेज शायद ना दे पाए।
हम्म।
ऊपर से टाटा का पता था हमको कि थोड़ा सा एवरेज का इशू रहेगा, तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है उससे, लेकिन ये एवरेज अभी तेरह चौदह ही निकाल पाती है।
एक बात और भी है ना, क्योंकि गाड़ी के अंदर खुद का वेट भी जो है ना वो दस क्विंटल से ज़्यादा है,
एग्जैक्टली।
तो उसे इस छोटे इंजन को, इस वजन को भी खींचना है, जो कर्व वेट है, ग्रोस वेट तो एक अलग ही बात हो गई,
हम्म। राइट राइट. Gross weight तो अलग ही हो जाएगा। <laughs> हाँ, तो माइलेज तो ये इसलिए देता नहीं, तो ठीक है, माइलेज का इतना ज़्यादा इशू नहीं है।
तो माइलेज तो खैर ये इसलिए देता ही नहीं है। सस्पेंशन कैसा है?
सस्पेंशन इस गाड़ी के अगर मैं पॉजिटिव्स पे आऊँ तो एक तो सस्पेंशन, दूसरा इसका स्टीयरिंग फीडबैक अल्टीमेट, मतलब इस रेंज में आपको मिलेगा ही नहीं।
हम्म। हम्म।
जैसे मैं बता रहा हूँ, मेरे दोस्तों के पास हर तरीके की गाड़ी, मैंने हर तरीके की गाड़ी चलाई है, आपको इसके स्टीयरिंग से प्यार हो जाएगा, आपको इसके सस्पेंशन से प्यार हो जाएगा।
हम्म।
जब ये गाड़ी आप सौ के ऊपर चलाएंगे, चलाना नहीं चाहिए, मैं किसी को प्रमोट नहीं करता, अगर आप इस गाड़ी को सौ या एक सौ दस पे चलाएंगे, वहाँ आपको फील नहीं होगा कि ये गाड़ी थोड़ा लैगी है, लैगी है फर्स्ट और सेकंड गियर और थर्ड गियर तक है। तो वहाँ पे जाके आपको पता चलेगा कि ये गाड़ी क्या कर सकती थी, इसका Design इतना ऑसम था, Design एलिमेंट इतना ऑसम था, सस्पेंशन इतने ऑसम थे, स्टीयरिंग फीडबैक इतना ऑसम है कि गाड़ी मतलब आपको प्यार ही हो जाएगा स्टीयरिंग से।
हम्म। हम्म।
तो मैं दोबारा बोलता हूँ, तो अगर सिर्फ एक इंजन इसमें और अच्छा होता तो ये गाड़ी क्या कर सकती थी सिर्फ।
हम्म। इस गाड़ी को ना जो वी डब्ल्यू और स्कोडा का one litre T S I engine है ना, वो मिल जाना चाहिए।
तो एग्जैक्टली कुछ करना चाहिए टाटा को कि उस तरीके का इंजन एटलीस्ट बना पाए कि भाई आपके लिए ये है।
और उन्हीं के पास ही अपॉर्चुनिटी भी है, क्योंकि hatchback में और कोई इतना मतलब कर भी नहीं रहा कुछ।
राइट राइट। और मेरे ख्याल से शायद टाटा ये सुन भी रहा है। आ, मैं अभी ऑटो एक्सपो में गया था तो मैंने वहाँ पे अल्ट्रोज रेसर देखी। अल्ट्रोज रेसर में आपका सेम नेक्सॉन वाला इंजन जो पहले डी ट्यून किया गया था आई टर्बो के लिए, वो सेम पावर फिगर्स के साथ आएगा।
हम्म।
अब शायद उसमें जब वो आ जाए वो बहुत अच्छी चले, तो अगर वो हो जाता है और वो जल्दी से जल्दी आ जाती है तो देखते हैं उसका, बाकी शायद वो अच्छी चल जाए।
तो अभी ओवरऑल आपने एक एक बात डिटेल्ड में बताई, मुझे लगता है कि जिसने भी वीडियो यहाँ तक देखी होगी वो समझ गया होगा आप क्या कहना चाह रहे हो।
हम्म। राइट राइट।
क्लियरली आप मना कर रहे हो कि 1.2 पे तो मत जाओ, अल्ट्रोज में तो मत जाओ।
हाँ, वन पॉइंट टू पे नहीं, अगर आपको सिर्फ A to point B point जाना है और सेफ गाड़ी चाहिए तो फिर पंच भी आपके पास।
है ना? तो फिर पंच भी है ना ऑप्शन?
बट पंच का आ, मतलब ये पर्सनल प्रेफरेंस भी मैं बोलूँगा कि पंच मेरे को अंदर से थोड़ा कम प्रीमियम लगती है इसके कंपैरिजन में।
नहीं, लेकिन एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट जाने के लिए सेफ वो भी है।
हाँ।
वो ये इंजन उसके साथ थोड़ा अच्छा कर लेता है उस बॉडी के साथ, वो थोड़ी सी इससे हल्की है वेट वगैरह में।
राइट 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 हाँ हाँ। तो वो सारी चीज़ें मैटर करती है। फिर आपका पर्सनल प्रेफरेंस भी आ सकता है कि आपको पंच का design कितना पसंद है।
हम्म
अब कई लोगों को Altroz का design इतना पसंद आ जाता है कि उनको ये लगता है कि मेरे को चाहिए तो यही चाहिए। जैसे मैं अभी उन लोगों में से था कि भाई इसका design देख के हमको ऐसा लगा वाह यार ये क्या नेक्स्ट लेवल थिंग है।
हम्म।
तो हो सकता है पंच और इसमें इसीलिए थोड़ा सा डिफरेंस है कि भाई इसका design पंच मेरे पंच से मेरे को तो अच्छा लगता है।
तो मैं एक बार आपसे फिर भी पूछ रहा हूँ कि अगर आप दोबारा साढ़े छः सात लाख रुपए हो तो सच में आप ये गाड़ी नहीं लोगे?
नहीं अब नहीं लूँगा, हो सकता है अगर थोड़ा सा बजट बढ़ा के या तो बेटर इंजन ऑप्शन के साथ देखूंगा अगर Altroz रेसर आ जाती है, नहीं तो फिर अपना किसी दूसरी गाड़ी पे जाना प्रेफर करूंगा।
ठीक है, एक लास्ट बात और पूछूंगा, ये गाड़ी रखोगे या निकालोगे?
नहीं इसको तो मैं निकालने के मूड में हूँ अब, अब बहुत हो गया, टॉर्चर हो चुका बहुत।
मतलब मन भर गया। अच्छा, अब नहीं रहना इसके साथ,
नहीं जल्दी से जल्दी अब जितना जल्दी हो सके और दो तीन महीने में इसको कर देंगे बाय बाय।
अब और दिक्कत आएगी आपको क्योंकि इस गाड़ी की रीसेल भी इतनी अच्छी।
मालूम है अब सब चीज़ें हैं, कॉम्प्रोमाइज़ तो करना पड़ेगा अब।
हम्म ये वो चीज़ें हैं जो आपने बहुत जल्दी जज कर ली, फिर भी इतना लंबा टाइम नहीं हुआ है, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं जो फंसे हुए ही हैं, जो बस ये है कि आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं तो दस साल ही कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे, है ना, उसके चक्कर में तो एज ही निकल जाएगी फिर।
राइट राइट हम्म राइट राइट बिकॉज़ गाड़ी देखिए कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि भाई हमको हर दूसरे साल नई गाड़ी चाहिए, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ठीक है यार ले ली तो अपना आठ दस साल तो चले।
हम्म हम्म
अब लेकिन सोचा तो हमने भी यही था, लेकिन अब ठीक है अब नहीं हो पा रहा और तो इसलिए अब इसको निकालना ही प्रेफर करेंगे हम।
ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे निखिल जी ने अपना एक ईमानदारी से रिव्यू दिया है, एक एक बात यहाँ पे सच बताई है। और मुझे लगता है देखो जो लोग ना अंधभक्त हो रहे हैं, अंधभक्त मत बनो, भरोसा करो लेकिन आंख बंद करके मत करो, है ना।
राइट राइट हाँ।
तो थोड़ा ना चीज़ों को समझो, टेक्निकली समझो। हम वीडियो इसीलिए बनाते हैं ताकि आपकी कोई हेल्प हो जाए, आप डिसीजन लेने में मतलब एक्यूरेसी के साथ रहो।
राइट राइट हम्म
ये नहीं है कि सेल्स एग्जीक्यूटिव के सामने आप बैठे और बैठते के साथ ही मतलब वो आप खरीदने गए थे कुछ और उसने आपको बेच दिया कुछ जो उसके स्टॉक में खड़ा है।
राइट राइट बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसलिए अवेयरनेस के लिए ये वीडियो बनाई जाती है ताकि आप लोगों की हेल्प हो सके। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उन लोगों को भी पता चले कि हाँ भाई क्या चीज़ें हैं।
जी जी बिल्कुल।
फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you so much,
और हाँ भाई के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
thank you so much.